दोस्तों Photoshop में टेक्स लिखना तो असान है लेकिन उसी टेक्स्ट को अगर 3D बनाने की बात आती है तो थोड़ा सा हम लोगों को टप लगता है लेकिन मैं आपको कुछ ऐसी टीप्स बताएंगे जिसके मादम से प्लेगिंस के मादम से आप उसे बड़े ही असारी से कुछ इस वीडियो को सुरूर से लेकर करके लाज तक आप जरूर देखें तो चैलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों Photoshop में 3D टेक्स लिखने के लिए मुझे Photoshop के CC वर्जन में जाना पड़ेगा तो मैं यहां से अपना CC वर्जन को आपिन कर लेता हूं तो यहां प कोई भी साइज का यहां पर एक आपको ले लेना है पेज जो कि मैं अभी यहां पर साइज ले रहा हूं इसको मैं इंच में कर लेता हूं और उसके बाद रेजूलेशन में आप यहां पर 100 ले सकते हैं और उसके बाद यहां पर मैंने एक new page ले चुका हूं और यहां पर क्य अधेने रहे हुए। उसके इसको मैं इस परकार सेभा الف्कार कि सेंटर में लेगाताओं और इसके जो यहां पर टेक्स्ट का होंट इसको मैं यहां पर चेंज कर देता हूं kır पकुछ इस परकार से को लिखुड झका हूं और इसका यहां पर शाहिए। व्यूद 350 colt ly अपको भी प्रेश करना करना है उसके बाद यहां पर पर क्लर ऐ से चाहिए यहां से आप क्लार को चैंज कर सकता हूं लिकिन यहां पर Hopkins L Adional WhatsApp Master match स्ट्रोक क्लर एक स्ट्रोक में आपको यहां से स्रेड करना है ओसके बाद यहां पर देख सकते हूं मैं यहां पर gradient color को लिए लेता हूं तो मेरे पास अभी gradient color है यहां पर मैंने ok कर लेता हूं और stroke में मैं यहां पर एक white color का एक stroke देता हूं मैं ठीक है तो white color का stroke देदी हम यहां से और उसके बाद इसका background color change करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा background color में जाके double click करना ओके करना यहां पर और यहां से नीचे में effect का option मिलेगा और यहां से आपको gradient overlay के option पर क्लिक करना है और यहां से कोई भी color आपको select करना है तो फिलाल मैं यहां से double color को select करता हूं और नीचे वाला color को यहां पर इसको फोड़ा साल का believe करता हूं और यहां पर यहां पर उपर टेक्स्ट का effect लगाना है तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा यहां पर आप देख सकतों layer पेनल में यहां पर हमारे पास यह लेयर का कई प्रकर का एफेक्ट लगा हुआ यहां पर यहां पर राइट क्लिक करेंगे और उसके बाद यहां पर आपको रेस्टराइज लेयर स्टाइल कर देना आपको अभी यहां पर यहां पर हम 3D टेक्स्ट को अपलाई करने वाले हैं चैन्म करने इसानिक आपको यहां पर देख सकते हैं और यहां पर देख सकते हों कि यहां से चेंज करना चाहूंगा तो मैं यहां से कर सकता हूं जैसे कि आप देख सकते हूं और यल्लू स्टोन को भी मैं हलका सा कम कर देता हूं देख सकते हूं कुछ इस परकार से हम बड़े ही असानी से कर सकते हूं या तो यहां पर आप देख सकेंगे कि थोड़े से समय लेगा और यहां पर हमारा 3D टेक्स्ट बनके तयार हो चुका है तो कुछ इस परकार से मैं यहां से 3D टेक्स्ट को बना सकता हूं बड़े ही असानी से तो कुछ इस परकार से आप 3D टेक्स्ट बना सकता हूं गड़े ही असानी से तो कुछ इस परकार से बड़ा कर देंगे तो दोस्तो यहां पर यह जो 3D टेक्स्ट है इसको बनाने के ल करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है और आपको बताना है कि आप इसको इसे इस फोटो सॉप में इस आप लागिन को डाउनलोड करना चाहते हूँ यह नहीं तो मैं आपको एक वीडियो बना करके बता दूँगा कि कैसे इसको इंस्टॉल किया जाता है यह वाला सबस्क्राइब करें बेल नहीं वीडियो की नोटिफिकैसन बहुत पसंद आया होगा बिडियो अपको पसंद आया हो तो यह कम रहिफ mrk हिंद जया हिन्थ झाल झाल झाल